नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel BEERU ACADEMY पर। डियर, आज बात करेंगे वन लाइनर सीरीज में भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित टॉप महत्वपूर्ण प्रश्नों की। उम्मीद है कि आपको प्रश्न अच्छे लगेंगे। वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल का सपोर्ट कीजिए। इस चैनल पर आपको निरंतर जो है कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं टॉप प्रैक्टिस सेशन उपलब्ध कराए जा रहे हैं। किसी भी प्रतियोगी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, पूरी तरीके से रामबाण साबित होगा। पूरा प्रैक्टिस सेशन अंत तक जरूर वॉच कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिए। आइए शुरुआत कर देते हैं। पहला प्रश्न कह रहा है, भारत में संविधान सभा का गठन किया गया था। तो जो संविधान सभा का गठन है डियर, वो कहीं ना कहीं कैबिनेट मिशन योजना के तहत किया गया था। चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। संविधान सभा का गठन हुआ था, तो संविधान सभा का जो गठन था डियर, वो नवंबर 1946 में किया गया था। संविधान सभा के अस्थायी सदस्य अध्यक्ष कौन थे? देखिए, जब संविधान सभा हमारा बना था तो उस समय दो दिन के लिए 9 दिसंबर 1946 को अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। लेकिन 11 दिसंबर 1946 को पुनः डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को स्थायी अध्यक्ष बना दिया गया था संविधान सभा का। यहां से प्रश्न कई बार पूछे गए हैं, सच्चिदानंद सिन्हा जी से नोट डाउन कर लीजिएगा। चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को। अभी मैंने आपको बताया था संविधान की पहली मीटिंग हुई थी और इसके जो अध्यक्ष थे वो सिन्हा जी थे डियर। चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। संविधान सभा में जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव कब पेश किया गया था? देखिए, संविधान सभा में जो जवाहरलाल नेहरू जी थे उन्होंने उद्देश्य प्रस्ताव 13 दिसंबर 1946 को पेश किया था। उद्देश्य प्रस्ताव को आखिर संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया? तो 26 नवंबर 1946 को इसको पारित कर लिया गया था। भारतीय संविधान के निर्माण में कुल समय कितना लगा? तो 2 वर्ष 11 माह 18 दिन का संविधान में कुल समय लगा था डियर इसको बनाने में। और आप कह सकते हैं तिरसठ लाख छिहत्तर हजार सात सौ उनतीस रुपए इसको बनाने में उस समय व्यय किए गए थे। चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित हुआ था? तो 1956 ईस्वी में राज्य पुनर्गठन अधिनियम आया था और ये फजल अली आयोग के आधार पर निर्धारण किया जाता है राज्य पुनर्गठन आयोग का डियर। बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की। भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किसका है? तो जो हमारे भारत का संविधान है इसमें सबसे ज्यादा जो इफेक्ट है वो 1935 के शासन अधिनियम का है डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट को। दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा कब मिला? देखिए, जो हमारी दिल्ली है इसको एनसीआर कब बनाया गया था? तो 69वें संविधान संशोधन के द्वारा, नोट डाउन कर लीजिएगा।
भाषा के आधार पर गठित होने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? तो भाषा के आधार पर जो गठित होने वाला भारत का पहला राज्य था वो आंध्र प्रदेश था डियर। बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की। भारतीय संविधान का पिता किसे कहा जाता है? तो संविधान के जनक या पिता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को कहा जाता है। इनका एक ध्येय वाक्य है, शिक्षा वो शेरनी का दूध है जो जितना पिएगा उतना दहाड़ेगा। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। पाकिस्तान के लिए अलग संविधान सभा का गठन किया गया था 26 जुलाई 1947 को। बात आई है पाकिस्तान की, तो बता दें पाकिस्तान शब्द के जो जनक हैं वो रहमत अली चौधरी को माना जाता है डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। मूल संविधान में कुल कितने अनुच्छेद व कितने अनुसूचियां थीं ये पूछ रहा है। तो अनुसूचियां थी 8 और अनुच्छेद थे 395 डियर, नोट कर लीजिएगा। आइए चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। सर्वप्रथम राष्ट्रगान गाया गया था, तो जो राष्ट्रगान है वो कोलकाता अधिवेशन 1911 में सर्वप्रथम राष्ट्रगान गाया गया था। संविधान में हमारे देश का नाम किन किन नामों से वर्णित है? तो संविधान में हमारे देश का नाम भारत और इंडिया लिखित मिलता है डियर। राष्ट्रीय ध्वज के चक्र का रंग और तीलियों की संख्या पूछ रहा है, तो जो राष्ट्रीय ध्वज का रंग है वो नेवी ब्लू है और जो अशोक के चक्र में आ, के द्वारा लिया गया था राष्ट्रीय ध्वज का जो चक्र है उसमें 24 तीलियां है डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। संवैधानिक उपचारों को संविधान की आत्मा कहा था। भीमराव अंबेडकर जी ने संवैधानिक उपचारों को संविधान की आत्मा कहा था और संवैधानिक उपचार आर्टिकल 32 को कहा जाता है डियर। प्रथम संविधान संशोधन कब हुआ था? 1951 में हुआ था डियर। बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की। संसद का उच्च और निम्न सदन कौन सा है? तो जो संसद का उच्च सदन होता है डियर उसको राज्यसभा कहते हैं और निम्न सदन को लोकसभा कहते हैं। राज्यसभा एक स्थायी सदन है जिसका कभी भी विघटन नहीं हो सकता डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर संविधान में क्या शामिल किया गया था, प्रश्न पूछ रहा है। तो देखिए संविधान की जो सभा में स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर था वो मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया था। बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की। भारतीय संघ की कार्यपालिका की शक्ति किसमें निहित होती है? तो वो प्रेसिडेंट में निहित होती है डियर। बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की। भारत का प्रथम नागरिक तथा संवैधानिक प्रधान कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। तीनों सेनाओं का प्रमुख भी राष्ट्रपति ही होता है डियर। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए कितना अनुमोदन चाहिए? देखिए अगर आप किसी भी व्यक्ति को राष्ट्रपति बनाने के लिए नामांकित करना चाहते हैं तो कम से कम संसद के 50 सदस्यों का अनुमोदन होना चाहिए डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। महाभियोग आर्टिकल 61 लगाकर पद से हटाया जा सकता है। देखिए, महाभियोग इंपीचमेंट का जो प्रोसेस है वो राष्ट्रपति के ऊपर चल सकता है, मुख्य न्यायाधीश के ऊपर चल सकता है। इन पदों को कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं इंपीचमेंट से ही हटाया जाता है, लेकिन इसके लिए राष्ट्रपति को 14 दिन पूर्व सूचना देनी चाहिए पहले कि हम आपके ऊपर इंपीचमेंट लगवाने वाले हैं या चलाने जा, जा रहे हैं डियर। बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की। एकमात्र न्यायाधीश जो राष्ट्रपति का कार्यभार लिए थे, एकमात्र जो न्यायाधीश थे वो थे मोहम्मद हिदायतुल्लाह, जब उस समय ये राष्ट्रपति का भी चार्ज लिए थे डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। निर्विरोध राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे, तो जो निर्विरोध राष्ट्रपति थे वो थे नीलम संजीव रेड्डी। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति राज्यसभा के डियर पदेन सभापति होते हैं डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। राज्यसभा तथा लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्याएँ कितनी होती हैं? तो राज्यसभा में अधिकतम 250 सदस्य हो सकते हैं और लोकसभा में पाँच सौ बावन हो सकते हैं डियर। चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। राज्यसभा या लोकसभा के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतर हो सकता है? देखिए, कम से कम छह माह का अंतर होना चाहिए, इससे ज्यादा अंतर आप नहीं दे सकते। इसके बीच में आपको जो है कहीं ना कहीं जो सत्र है वो चलवाना पड़ेगा। छह माह से ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए, चाहे वो राज्यसभा हो या लोकसभा हो। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। राज्यसभा का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में राज्यसभा का गठन हुआ था डियर। लोकसभा की कोरम के लिए कुल सदस्यों का होना अनिवार्य है। लोकसभा के संचालन के लिए कोरम या गणपूर्ति के लिए कितनी संख्या होनी चाहिए सदस्यों की, ये पूछ रहा है। एक बटा दस सदस्यों की संख्या होना अनिवार्य है, तभी सदन की कार्रवाई चलेगी डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। लोकसभा तथा राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? देखिए, इसको बुलाता तो राष्ट्रपति है, लेकिन जो इसका संचालन है इसको करता है लोकसभा का स्पीकर, यानी कि लोकसभा के अध्यक्ष। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। धन विधेयक पर अंतिम निर्णय कौन देता है? तो लोकसभा का, का अध्यक्ष जो है वो धन विधेयक पर अंतिम निर्णय देता है, और जो धन विधेयक होता है वो सिर्फ लोकसभा में ही पेश होता है डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष और उपाध्यक्ष कौन थे? तो जो प्रथम अध्यक्ष थे वो गणेश देव मावलंकर या जीवी मावलंकर थे, और जो उपाध्यक्ष थे वो अनंत सैनम आयंगर जी थे। बात कर लेते हैं प्रश्न नंबर सैंतीस की। महत्वपूर्ण अधिकारियों को वेतन दिया जाता है तो भारत की संचित निधि से इनके वेतन भुगतान किए जाते हैं, जो कि कहीं ना कहीं पूरी तरीके से टैक्स फ्री होते हैं। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। भारत सरकार का सर्वप्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? महान्यायवादी होते हैं विधि अधिकारी। आर्टिकल 76 में इनका वर्णन है और वर्तमान में आर वेंकट रमणी जी भारत के महान्यायवादी हैं। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। संविधान सभा की में संविधान में संशोधन की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में है? तो संविधान में जो आर्टिकल 300।
है, उसके तहत संविधान में संशोधन किए जाते हैं और ये प्रक्रिया साउथ अफ्रीका से ली गई है डियर। प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष के सी नियोगी जी हैं थे और इस समय वर्तमान में जो वित्त आयोग चल रहा है उसके अध्यक्ष कौन हैं? तो नंद किशोर सिंह यानी कि एन के सिंह हैं। चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? तो मोरारजी देसाई पहले प्रथम कांग्रेसी गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे और सबसे ज्यादा बजट पेश करने वाले वित्त मंत्री का भी इन्हीं के पास रिकॉर्ड है। ये 10 बार कहीं ना कहीं बजट पेश कर चुके हैं। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। संविधान की कुंजी कहा जाता है तो प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहते हैं डियर। प्रश्न नंबर 44 कह रहा है केंद्रीय मंत्रिमंडल से त्याग पत्र देने वाले प्रथम व्यक्ति थे तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी केंद्रीय मंत्रिमंडल से त्यागपत्र देने वाले प्रथम व्यक्ति थे। दल बदल विरोधी अधिनियम कब पारित हुआ था? तो बावनवां संविधान संशोधन 1985 में दल बदल कानून आया था डियर। प्रश्न नंबर 46 कह रहा है आपातकाल की घोषणा के बाद संसद की स्वीकृति जरूरी है। एक माह के अंदर ही आपातकाल की घोषणा के बाद संसद से उसकी स्वीकृति होना अनिवार्य है डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। सर्वप्रथम उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था तो सबसे पहले पंजाब में लागू हुआ था। यह प्रश्न पिछले बार यूपी टेट में पूछा गया था कि सबसे पहले राष्ट्रपति शासन कहाँ लागू हुआ था, तो अधिकांश छात्रों ने जम्मू कश्मीर मार दिया, वो गलत था। सबसे पहले जो राष्ट्रपति शासन था वो पंजाब में लागू हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। भारत में पंचायती राज शुरू किया गया था तो बलवंत राय मेहता की रिपोर्ट पर पंचायती राज की शुरुआत की गई है। आर्टिकल 40 जो है पंचायती गठन की बात करता है, ग्राम पंचायत स्तर पर गठन की बात आर्टिकल 40 में इसका जो वर्णन है निहित है। नगर निगम की आप कह सकते हैं कि पहले जो नगर निगम की स्थापना सर्वप्रथम कब की गई थी तो मद्रास में सोलह सौ सत्तासी में की गई थी। प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को क्या कहते हैं? तो प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है और शून्यकाल कहीं ना कहीं भारत देश की ही देन है डियर। चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। संसद का एक भी दिन सामना नहीं करने वाले प्रधानमंत्री कौन थे? तो वो थे चौधरी चरण सिंह, जिनके जन्मदिवस को हम किसान दिवस के रूप में मनाते हैं और ये ऐसे प्रधानमंत्री थे पहले जो कभी भी संसद पर उपस्थित नहीं हुए। बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की। प्राकलन समिति में सदस्य होते हैं तो जो प्राकलन समिति होती है इसमें 30 सदस्य होते हैं, वो भी लोकसभा से होते हैं और जो विपक्ष के नेता होते हैं वो इसके कहीं ना कहीं अध्यक्ष होते हैं प्राकलन समिति के। वर्तमान में अधीर रंजन चौधरी जी कांग्रेस की तरफ से इसके अध्यक्ष हैं। बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की। लोक लेखा समिति में सदस्य होते हैं तो जो लोक लेखा समिति होती है उसमें 22 सदस्य होते हैं, 15 लोकसभा से तथा 7 राज्यसभा से होते हैं डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की।
तो अगला पॉइंट हमारा कह रहा है, मतदान करने की उम्र 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कब की गई थी? तो उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। इकसठवां संविधान संशोधन के तहत 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई थी डियर। चलते हैं अपने अगले पॉइंट की ओर। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? तो यूएनओ की स्थापना की बात पूछ रहा है। 24 अक्टूबर 1945 को द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इसकी स्थापना हुई थी डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। अंतरराष्ट्रीय न्यायालय कहाँ है? तो द हेग नीदरलैंड में अंतरराष्ट्रीय न्यायालय है डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले पॉइंट की। शुरुआत में संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो जब संविधान में बनने लगा था, संविधान सभा का जो प्रोसेस था, उस समय टोटल जो मेंबर थे वो थ्री एट नाइन तीन सौ नवासी थे डियर। संविधान के प्रारूप पर कुल कितनी दिन बहस हुई थी? तो 114 दिन बहस हुई थी और प्रारूपी समिति के जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। सबसे कहीं ना कहीं प्रभावशाली जो कमेटी थी वो यही ड्राफ्टिंग या प्रारूपी समिति थी। बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की। भारत में किस नागरिकता का प्रावधान है? तो एकल नागरिकता का प्रावधान है और ये कहीं ना कहीं ब्रिटेन से ली गई है डियर। बात कर लेते हैं आज के अगले और अंतिम पॉइंट की। राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने की सूचना दी जाती है। चौदह दिन पूर्व आपको राष्ट्रपति को सूचित करना होगा कि हम आपके ऊपर सदन से इंपीचमेंट लगवाने जा रहे हैं। हालांकि यह काफी कठिन प्रोसेस होता है। लोकसभा से पास होने के बाद राज्यसभा से भी पास होना होता है, तभी किसी पर महाभियोग की प्रोसेस पूरी तरीके से लग पाता है डियर। ये थे टॉप सिक्सटीन महत्वपूर्ण प्रश्न। कैसे लगे कमेंट जरूर करिएगा। सीरीज अच्छे लगे फिर बताइएगा। ऐसे ही महत्वपूर्ण सेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और प्रैक्टिस सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।